ये देखो, देखा। Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है Taruna with pammi. मैं तरुणा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज का जो ब्लॉग है मैंने स्टार्ट कर दिया है, स्टार्ट मैंने कर दिया था और मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर करती हूँ। तो कुछ पार्सल आए हैं, एक तो ये है और दो तीन पार्सल और हैं, अगर हो सका तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। कुछ मैंने शॉपिंग करी है, राखी की शॉपिंग जो आप कह सकते हैं, राखी की शॉपिंग की है। तो मैंने एयरनी इयरिंग्स अपने उतार दिए। क्यों उतार दिए रीज़न आपको बता देती हूँ, क्योंकि इसमें ना मेरे को यहाँ पे हल्का सा हल्का पेन हो रहा था, क्योंकि वो इयरिंग्स ना जब मैं आ, लेटी हुई थी तो हल्का सा उसके अंदर ऐसे करके लग गया था, तो मुझे पेन हो रहा था, मैंने उतार दिए। थोड़ी देर में डाल लूँगी उसको। आ, पर अच्छे नहीं लग रहे नंगे। खाने से पहले आप लोग कमेंट करें, मैंने खुद ने बोल दिया अच्छे नहीं लग रहे हैं। और तो ये पार्सल आया था, जैसे कि आपको पता है पार्सल आते हैं, मैं एड्रेस आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती हूँ, तो उसके लिए सॉरी। अपनी भी कोई प्राइवेसी होती है, हर चीज़ सोशल मीडिया पे नहीं डाल सकती हूँ मैं, इसलिए। तो पता है इस पार्सल के अंदर क्या निकला है, ये अद्भुत चीज़ आई है। और सच में जब सेल लगती है ना तो मतलब मेरा, मैं कभी सेल में से कभी कुछ मंगाती नहीं हूँ, ऑनलाइन कुछ भी आता है तो। पर उस दिन मुझे क्या लगा कि चलो सेल में है, मंगा के देखते हैं। और इसके अंदर जो निकला है ना वो आपको दिखाती हूँ। निकालना है एक बार इसको, हस्बैंड जी से हेल्प लेनी पड़ रही है उसको निकालने के लिए। तो एक तो इसमें ही निकला है। तो जब मैंने बच्चों को दिखाया ना तो उन उनका पता है क्या चीज़ था कि मम्मी इससे तो हम जैम लगा लेंगे। हमेशा से ही मेरी वीडियोस में ऐसे ही करते हैं, गलत बात है ना, है ना गलत बात।
क्या कहा है?
तो ये प्राची ने बोला था इसको जैम में, जैम लगाने में यूज़ में ले लेंगे। और पता है मैंने किस लिए, मैंने सोचा था इसका थोड़ा सा बड़ा साइज़ आएगा ना तो मुझे किचन में हेल्प हो जाएगा। जिस तरीके से मैं कुकिंग वीडियो शेयर करती हूँ ना आप लोगों के साथ, उसके लिए हेल्प हो जाएगा। पर माइंड में ये नहीं था कि इतने सस्ते प्राइस में और मतलब ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी। बट इसके अंदर मैं आपको बताती हूँ, ये निकल जाता है। ये आप देखेंगे ना, ये देखिए ये निकल गया। तो बेटे जी ने बोला इसको <laughs> कांटे की चम्मच बना लेंगे, हालांकि इसमें शेप दे रखी है बट ये चम्मच नहीं है। तो कुछ इस तरीके से था।
और दूसरा वाला भी मैं आपको दिखाती हूँ जो कि प्राची का माइंड आप सबको पता है काफ़ी एक्टिव है, तो उसने क्या करा, मम्मी ये ना सिर्फ रबड़ है और मैं आपको इसका डेमो दिखाती हूँ। उसने अपनी पेंसिल चलाया नोटबुक पे और फिर इससे लेकर उसको मिटा के दिखाया। बोलती है ये तो रबड़ है और ये ऐसा नहीं है। और सीरियसली ये सिंपली रबड़ है और जो पराठे में लगाने के लिए होता है, जो दूसरा वाला ब्रश होता है ये नहीं होता है। हालांकि उसकी कॉपी आप कह सकते हैं, इसको बिल्कुल कॉपी है पर वो नहीं है। आ, शायद अगर ये सामने से होता ना तो मैं आपको दिखा पाती अच्छे से। तो ये बस यूँ ही है, पर थर्टी सेवन रुपीज़ में मुझे दोनों चीज़ मिली हैं। ये तो निकल ही गया, इसको लगा देते हैं। तो सैंतीस रुपये की शॉपिंग की मैंने। शॉपिंग तो मैं खैर करती रहती हूँ, पर सैंतीस रुपये की शॉपिंग याद रहेगी लाइफ टाइम। और मैंने सोचा आपके साथ शेयर करते हैं। आप भी इसी तरीके से करते हैं क्या कोई शॉपिंग सेल की? और ऑनलाइन का क्या चीज़ होता है, कभी भी ये आपको प्रोडक्ट है ना अच्छे से रिसीव बहुत कम ही टाइम, बहुत कम ऐसी चीज़ें होती हैं जब आपको रिसीव मिलता है। एक तो मीशो से मैंने, मीशो से मंगाया था मैंने। मीशो का प्रोडक्ट मुझे कभी भी बेनिफिट वाला नहीं लगा, ऐसा नहीं लगा कि मैं उसे हमेशा अपने आ, काम में यूज़ में ले सकती हूँ। ज़्यादातर उसमें जो साड़ियों की होता है उसके अंदर साड़ी का कपड़ा बहुत ज़्यादा डाउन आता है, बहुत डल कपड़ा आता है, अच्छा नहीं आता है, क्वालिटी बहुत भी ख़राब क्वालिटी रहती है उसके कपड़े की। और फ़्लिपकार्ट अमेज़ोन से अगर आप मंगाएंगे, अमेज़ोन से अगर आप मंगाएंगे तो भी बहुत अच्छा कपड़ा आता है। और इंस्टाग्राम में जो इंस्टाग्राम से भी जो मतलब वहाँ पे सेलर्स बैठे होते हैं वहाँ से भी अगर आप कनेक्ट करके कपड़े मंगाते हैं अपने तो बहुत अच्छे रहते हैं। जैसे आप में से कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि दी आप साड़ी कहाँ से लेते हैं, आपकी साड़ी का कलेक्शन बहुत अच्छा लगता है। तो मुझे साड़ी, जयपुरी साड़ी पहनना मुझे बहुत पसंद है। जयपुरी कल्चर, जयपुरी ड्रेस होती हैं जो, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और टचवुड की जयपुरी कपड़ा मेरे ऊपर खिलता भी है। मैं नहीं कहती हूँ, मेरे हस्बैंड कहते हैं और बाकी जो यहाँ आसपास के लोग हैं वो कहते हैं कि जयपुरी कपड़ा मुझ पर खिलता है। तो चलो भाई, बहुत सारी हो गई आपसे बातें और मैं चलती हूँ किचन में, कुछ खाना वाना बना लेते हैं। आज हालत ऐसी है, नो मेकअप नो कुछ, कुछ नहीं कर रखा, सिंपल आपके सामने आकर बैठ गई हूँ। और माथे पे बिंदी लगाते हैं, वो भी नहीं लगाई है। अब जब से लगाने लगी हूँ ना बिंदी आप लोगों के कहने से, तो क्या हो गया है, अब आदत हो गई है, जब तक दिखती नहीं है तो ऐसा लगता है सूना सूना सा। पहले मैं ऐसी ही वीडियो में आ जाती थी ना। चलो मैं मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में, ठीक है।
तो फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ किचन में और जो Chhole बॉईल करने के लिए मैंने रखे थे वो बॉईल हो गए हैं, उन्हीं को एक बार चेक कर रही थी। अब मुझे क्या करना है, जो सब्जियां हैं उन्हें कट करनी है, जैसे लहसुन, प्याज, टमाटर।
इन सारी सब्जियों को कट करके रख लूँगी फटाफट से और फिर मुझे बनाना भी है, लंच की तैयारी कर रही हूँ। और आज बच्चों की छुट्टी भी थी क्योंकि आज पेरेंट्स मीटिंग थी स्कूल में। तो पेरेंट्स मीटिंग में हस्बैंड गए थे, मैं नहीं गई थी। हालांकि उनकी टीचर्स का कॉल आया था कि आना है, तो पेरेंट्स में दोनों में से कोई भी चला जाए, मेरे पास काम था इस वजह से मैं नहीं जा पाई। कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम कभी होगी तब फिर जाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम होंगे ना तब होगी, तो जब जाएंगे। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं क्यों अब आज ना बच्चों की कंप्लेन भी आई है स्कूल से। देखिए स्कूल से कंप्लेन आने का मतलब ये भी होता है आ, कि बच्चों को ठीक से पढ़ाई नहीं हो पा रही है। आ, उनके पढ़ाई का रीज़न ये था थोड़ा बहुत, देखो अभी तो स्कूल खुले थे, फिर एकदम से बच्चों दोनों ही बच्चे अपनी, एक सेवन्थ में है एक नाइन्थ में है, तो दोनों की पढ़ाई मेरे हिसाब से हाई है। और मैं उनको कहाँ तक कब तक कवर करने के लिए बैठा सकती हूँ कि हाँ चलो मैं तुम्हें याद करा देती हूँ या फिर मैं रीड करा देती हूँ। छोटे बच्चे तो वो हैं नहीं, खूब तो उनकी मैंने डांट लगाई, क्योंकि डांट लगाना भी ज़रूरी है। अब ज़रूरी नहीं है कि मैं उन्हें मारूंगी तभी वो चीज़ें होगी, डांट लगा दिया। और डांट लगाने से ये भी मैंने उनको बोला है कि मैंने कहा अगर तुमने ठीक से पढ़ाई नहीं की, खेल कूद बंद करो, हर्ष को ये चीज़ें स्ट्रिक्टली बोली गई हैं, क्योंकि नाइन्थ करेगा तभी आगे वो टेंथ में अपना अच्छे से प्रोग्रेस कर पाएगा अपनी टेंथ की क्लास में। तो यही चीज़ मैंने उसको बोला था, मैंने कहा ठीक से अपनी पढ़ाई पे फोकस करो और खेलना कूदना करो बंद, और ये सब चीज़ें हो जाएंगी। रही बात एक साल की, इस साल अच्छे से कवर कर लोगे ना तो टेंथ में इतनी प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, क्योंकि हम जब करते थे ना तो हम लोगों को पता है उस टाइम पे इतना पढ़ाई को लेके इतना हार्ड नहीं हार्ड नहीं हुआ करती थी पढ़ाई, पर अब की पढ़ाई बहुत ज़्यादा हार्ड है। तो बस यही सब है, इस चीज़ को समझाया उसको। और उस
तो यहाँ पर जो मसाला है वो भी भुनने की तैयारी पे है। प्याज अच्छे से भुन चुकी है। अब इसके अंदर मैं जो टमाटर है ना इसी के अंदर ही मसाला बना लूँगी। सिंपल से जो हमारे बेसिक से मसाले होते हैं वही ऐड कर रहे हैं, लाल मिर्च, नमक, धनिया और क्या बोलते हैं इसको, नमक और हल्दी, धनिया, सब्जी मसाला, बस यही सब, और ज़्यादा कुछ नहीं। अगर आपको पसंद है छोला मसाला डालना तो आप ऐड कर सकते हैं, बट मैं नहीं डालती हूँ। अगर सब्ज़ी मसाला ऐड करती हूँ तो आज मैं सब्ज़ी मसाला डाल रही हूँ, छोला मसाला नहीं डाल रही हूँ इसके अंदर। तो इसको साइड में कर देंगे और इसी के अंदर जो टमाटर का रस होता है ना उसी से थोड़ा सा पानी डालकर इसको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। हाथ से ही कर ले रही हूँ मैं। और बस इस तरीके से इसे मिक्स करके फिर से हम इसके अंदर डाल देंगे, है ना। फिर हमारे जो Chhole की सब्ज़ी की ग्रेवी कह सकते हैं वो बन के मसाला है जो बन के रेडी हो जाएगा। तो प्याज अच्छे से भुन चुका था, मैंने इसके अंदर डाल दिया, है ना। पता है सब्ज़ी का ना मेन पॉइंट क्या होता है, आपका मसाला होता है। आप कितने अच्छे से, कितने अच्छी तरीके से आप सब्ज़ी को भून रहे हैं, कितने अच्छे से आप मसाले को भून रहे हैं, वही सबसे मेन पॉइंट होता है आपकी सब्ज़ी का। मैटर ये नहीं करता कि आप किस चीज़ की सब्ज़ी बना रहे हो, कुछ भी बनाओ सब्ज़ी को अच्छे से, मसाले को, सब्ज़ी के मसाले को अच्छे से भून लेना चाहिए। तो जैसे कि आपने देखा अच्छे से भुन चुका है काफ़ी हद तक।
अभी भी इसमें कसर है तो देख सकते हैं मैंने इसके अंदर अब डाली है कस्तूरी मेथी, क्योंकि मैं इसके अंदर धनिया नहीं डाल रही हूँ तो इसलिए मैंने धनिया नहीं डाला, कस्तूरी मेथी इसके अंदर डाल दी, उसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी आएगी सब्ज़ी में। अब इसे ढक के फिर से थोड़ी देर पकाएंगे मसाला अच्छे तक। इतने ये पक रहा है इतने चलते हैं रूम में। रूम में आके देखा क्योंकि आज बच्चों की अच्छे से क्लास लगी है, हस्बैंड ने क्लास ली है अच्छे से इनकी, तो आज ये पढ़ाई करने बैठे हुए हैं। और आपको दिखा देते हैं कि हर्ष के हाथ में भी लग गई है, देख सकते हैं आप। और यहाँ पर इसके हाथ में जब लगी ना तो दिखाया उसको एक्सरा वेक्सरा करवाने के लिए बोलते हैं ना, वही सब हुआ। फिर इसको देसी पट्टी लग
ये इस तरीके से इनकी पढ़ाई होती है। सारा फलावड़ा फैला रखा है यहाँ से लेके यहाँ तक, सब चीज़ पूरा बेड इनका मैसी करके रखते हैं जब ये पढ़ाई करने बैठते हैं। लग रहा है कहीं से पढ़ाई कर रहे हैं, मुझे तो सिर्फ यही लगता है कि सारा फलावड़ा फैलाने के लिए पढ़ाई करते हैं। और एक इसे देखो, इसने हाथ में बना लिया है तोता, दिखा तोता पाल लिया, ये देखो, दिखा, ये इसमें उंगली में लग गई, इस वाली में, इसकी हड्डी में शायद कुछ हुआ है जिसके से पट्टी हुई है, सीधी भी नहीं हुई जा रही है। दिखा इसको ऐसे कर, ये देखो यहाँ पर, इसको बोलते हैं देसी पट्टी। बाहर सूख रहे हैं कपड़े जो कि वॉश किए हैं आज, वो कपड़े बाहर सूख रहे हैं।
तो यहाँ पर मैं सब्ज़ी चेक करने के लिए आई हूँ कि देख लेते हैं मसाला हमारा अच्छे से हुआ है या नहीं। तो मसाला चेक करते हैं, एक बार आपको भी दिखा देती हूँ। देखिए काफ़ी अच्छे से जो मसाला है हमारा भुन चुका है। अब हमें इसके अंदर क्या करना है, अब इसमें हम Chhole डालेंगे जो कि हमने बॉईल करके रखे हुए हैं पहले से ही। तो मैं पहले ही कुकर खोल लेती हूँ और इसमें जो Chhole हैं उनको बॉईल किए हुए हैं वही इसके अंदर हम डाल के ऐड कर दूँगी। और मैं पता है नमक डाल के Chhole बॉईल करती हूँ, आप शायद कभी-कभी मूड होता है जल्दी होता है तो मैं खाना सोडा भी डाल लेती हूँ, नहीं तो नमक डाल के बॉईल कर लेती हूँ। और यहाँ पर क्या करना है, हमें इसको अब थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर देंगे। और सब्ज़ी आप देख सकते हैं मसाले और छोलों को अच्छे से मिक्स कर देना है हमें। मेरे घर में ना ज़्यादा मतलब तरी वाले Chhole कोई नहीं खाता है, गाढ़े मतलब थिक जो होते हैं ना ग्रेवी वाले टाइप के, वही Chhole खाए जाते हैं, तो वही मैं ज़्यादातर बनाती हूँ। तो देख लीजिए फाइनल लुक मेरी सब्ज़ी का, आपको अभी दिखाती हूँ। तो यहाँ पर जब मैं गई थी ना, सारा क्लीन व्लीन करके चावल कुकर में चढ़ा कर तब गई थी। और यहाँ देखिए मेरी सब्ज़ी का फाइनल लुक कैसा लग रहा है। धनिया मैंने इसमें नहीं डाला, मैं आपको करीब से दिखा दिया। और यहाँ पर सारा किचन है जो बिल्कुल क्लीन कर चुकी हूँ। तो चलो इसी बात पे कर लीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और बेल आइकन कर दीजिएगा ऑल पे क्लिक। तो यहाँ पर आ गए हैं बाहर, अब आ रहे हैं हम रूम में। रूम में आने के बाद थोड़ी देर बैठी, रेस्ट किया, बच्चों ने खाना वाना खाया, तो उनके ट्यूशन का टाइम हो गया था। तो यहाँ प्राची के बना रही हूँ बाल। आज बुधवार था तो प्राची ने अपना सिर वॉश किया था।
अभी ट्यूशन से आएगी फिर इसके बालों में तेल लगाऊंगी अच्छे से, और तेल लगाकर फिर इसकी चोटी बनाकर इसको छोड़ूंगी, क्योंकि खुले बाल मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आते हैं, दिक्कत भी देते हैं इस वजह से। तो चलो आज का व्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा कुछ नहीं था व्लॉग में, पर फिर भी जितना मुझसे बन सका उतना मैंने बनाने की पूरी कोशिश की है। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद कीजिएगा। Bye bye, love you all, thanks for watching. आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में देना मुझे मत भूलिएगा। और इसी तरीके की नए नए व्लॉग्स देखने के लिए, फैमिली व्लॉग्स देखने के लिए इस चैनल को, इस चैनल की वीडियोस को शेयर कर दीजिए अगर आपको अच्छी लग रही है, आपको लगता है कि आगे अगर दो लोग और देखेंगे तो उन्हें भी पसंद आएगी, तो इसलिए आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। और अंत में चलते चलते कहती हूँ, जय माता दी।